सब्सक्राइब कीजिए LEARNINGPHARMACY चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट pharmacy वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सो हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम कवर करेंगे टॉपिक Lymphatic System, जिसमें हम देखेंगे what is lymphatic system and name and their functions. तो इस वीडियो को एंड तक देखें, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी Lymphatic System से रिलेटेड। तो देखिए कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो कि थ्रू आउट द लेक्चर आपको सुनने को मिलेंगी, तो उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे सबसे पहले देखिए Lymph क्या होता है। Lymph एक तरह का फ्लूइड होता है जो कि वाइट ब्लड सेल कैरी करता है। देखिए जैसे आपकी बॉडी में ब्लड होता है जो कि ब्लड में जिस जो कि आरबीसी को कैरी करता है, रेड ब्लड सेल्स को, वैसे ही आपकी बॉडी में Lymph होता है जो कि डब्ल्यूबीसी को कैरी करता है अपने अंदर। फिर लिम्फेट Lymph Vessel की जब हम बात करें तो जैसे आपकी बॉडी में ब्लड वेसल्स होती हैं जो जिसमें जिसके थ्रू ब्लड ट्रेवल करता है थ्रू आउट द बॉडी, वैसे ही आपकी बॉडी में Lymph vessels होती हैं जिसके थ्रू Lymph ट्रेवल करता है थ्रू आउट द बॉडी। ये डिफरेंट होती हैं ब्लड वेसल्स से। Lymph Node क्या होते हैं? ये glands होते हैं जो कि पाए जाते हैं थ्रू आउट द lymphatic vessels. देखिए Lymphatic System क्या होता है। Lymphatic System एक तरह का नेटवर्क होता है tissues एंड organs का, जो कि आपकी बॉडी को हेल्प करता है आपकी बॉडी में से toxins, waste and unwanted material को बाहर निकालने में आपकी बॉडी की हेल्प करता है। प्राइमरी फंक्शन क्या होता है? देखिए Lymphatic System का Lymph को ट्रांसपोर्ट करना होता है। देखिए इसका प्राइमरी फंक्शन, क्योंकि Lymph ही ऐसा एक Lymph एक ऐसा फ्लूइड है जो कि कैरी करता है infectious fighting white blood cell. जैसे आपको पता होगा कि वाइट ब्लड सेल जो होती हैं आपकी बॉडी में, उनमें ये कैपेसिटी होती है, उनमें कैपेबिलिटी होती है कि वो इन्फेक्शन से फाइट कर सकती हैं। तो through out the body lymph जो है वाइट ब्लड सेल्स को कैरी करता है, जो कि आपकी बॉडी को बहुत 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 तरह के इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करती है। फंक्शंस क्या है प्राइमरी अगर हम देखें, सबसे पहले प्रोटेक्ट करना बॉडी को, जैसे हमने देखा क्योंकि वाइट ब्लड सेल कैरी करता है Lymphatic System में Lymph अपने अंदर। देन असिस्ट करता है सर्कुलेशन ऑफ बॉडी फ्लूइड्स, तो जो डिफरेंट बॉडी फ्लूइड्स हैं उनके सर्कुलेशन को भी ठीक से, उनके सर्कुलेशन भी ठीक से हो, वो काम होता है Lymphatic System का। एंड ट्रांसपोर्ट करता है डाइटरी फाइबर्स, डाइटरी फैट्स। तो देखते हैं देखिए Lymphatic System में क्या क्या इंक्लूड होता है। सबसे पहले देखिए Lymph होता है Lymphatic System में, Lymph vessels होते हैं, सबके बारे में हम डिटेल में देखेंगे। अभी ब्रीफली आप देख लीजिए, Lymph vessels होती हैं, Lymph nodes होते हैं। देखिए बॉडी में अलग अलग जगह पे Lymph nodes प्रेजेंट होते हैं आपकी बॉडी में। Lymph organs होते हैं जिसमें होता है स्प्लिन एंड थाइमस। देखिए यहाँ स्प्लिन एंड थाइमस प्रेजेंट होता है। एंड डिफ्यूज लिम्फॉइडल टिश्यू जिसमें एग्जाम्पल होता है टॉन्सिल, यहाँ देखिए टॉन्सिल प्रेजेंट होता है। तो सबके बारे में हम डिटेल में देखते हैं। देखिए अच्छे से देखते हैं Lymph क्या होता है उसके बारे में। Lymph देखिए क्या होता है आपकी बॉडी में, जब आपकी बॉडी में ब्लड ट्रेवल करता है इन कैपिलरीज के थ्रू आर्टरीज एंड वेन्स में किस तरह से सर्कुलेशन होता है वो हम अपने हार्ट चैप्टर जो है उसमें देखेंगे अच्छे से। तो अगर ब्रीफली हम देखें तो जब ब्लड ट्रेवल करता है आपकी बॉडी में आर्टरीज के थ्रू एंड फिर जब वो वीनस सिस्टम में जाता है तो कुछ जो है फ्लूइड वो लेफ्ट हो जाता है, वो बच जाता है इसमें से, और वो कैपिलरी वॉल्स जो है देखिए उसमें से लीक होने लगता है। सेकंड पॉइंट है इसका। तो ये कैपिलरी वॉल्स में से लीक होने लगता है और इसी फ्लूइड को हम कहते हैं Lymph. Lymph जो है एक तरह का क्लियर कलरलेस लिक्विड होता है जिसकी कॉम्पोजिशन क्या होती है, सिमिलर होती है, जो आपके ब्लड प्लाज्मा की कॉम्पोजिशन होती है वही Lymph की कॉम्पोजिशन होती है। ये देखिए यहाँ पर बताया गया है कि ये क्या होता है, ये ब्लड प्ला-, प्लाज्मा होता है जो कि लीक आउट हो जाता है कैपिलरी वॉल से, और ये फ्लूइड होता है फिर, अ, ये फ्लो होता है अराउंड द सेल्स। इसमें क्या होता है देखिए, oxygen, protein, glucose and white blood cells होते हैं इसमें। ना देखिए Lymph Vessel क्या होती है अगर हम देखें तो देखिए इस फिगर में आप देख रहे हैं ये आ, ये, अम, एट्रियल सिस्टम है, आर्टरीज हैं, ये वीनस सिस्टम है, और, और ये दे-, देखिए यहाँ पर इन, इनका पूरा क्लस्टर बना हुआ है और इसके बीच में ये ग्रीन कलर का जो आप देख रहे हैं वो है Lymph vessels. तो Lymph Vessel क्या होती है देखिए थिन वॉल्ड वेसल होती हैं जो कि ब्लड वेसल की तरह ही होती हैं देखिए यहाँ पर, और ये कैरी करती हैं Lymph. ये क्या होता है देखिए ये Lymph Vessel जो है ये इंटीमेटली कनेक्टेड होती है ब्लड वेसल के साथ। देखिए इस तरह का क्लस्टर की फॉर्म में होती है, क्योंकि, अ, क्यों होती है ऐसी, क्योंकि हमने अभी प-, अ, पिछली अपनी स्लाइड पे देखा था कि क्या होता है Lymph, अ, कुछ नहीं होता, Lymph क्या होता है ब्लड प्लाज्मा होता है जो कि इन्हीं कैपिलरी, कैपिलरीज जो है उनसे लीक आउट होके इस तरह की वेसल्स में जाता है। तो दैट इज़ वाई इनका इस तरह से होना, क्लस्टर फॉर्म में होना बहुत ही ज़रूरी होता है। फिर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ Lymphatic Vessel अभी हमने देखा along side of the blood vessel, blood vessel के अलोंग ये प्रेजेंट होती हैं, बट Lymphatic Vessel जो है वो एब्सेंट होती है। कहाँ कहाँ नहीं प्रेजेंट होती है वो देखिए बोन्स में नहीं प्रेजेंट होती, teeth, bone marrow and central nervous system में Lymphatic vessels प्रेजेंट नहीं होती। अब देखिए Lymph nodes के बारे में अगर हम देखें तो क्या होता है देखिए Lymph node स्मॉल ग्लैंड्स होते हैं। ये देखिए थ्रू आउट द बॉडी आपके Lymph Node प्रेजेंट होते हैं, स्मॉल ग्लैंड्स होते हैं जिनका मेन फंक्शन होता है Lymph को फिल्टर करना। फिर देखिए यहाँ पर दिखाया गया वाइडली डिस्ट्रीब्यूट होते हैं throughout the body along the lymphatic pathway, पूरे ही लिम्फेटिक पाथवे पे प्रेजेंट होते हैं। Lymph Node नहीं प्रेजेंट होते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, देखिए यहाँ पर ये नहीं प्रेजेंट होते हैं Lymph nodes. और ये क्या होता है, they are composed of lymphoidal tissue, तो लिम्फॉइड टिश्यू के मिलके ये बने होते हैं Lymph Node. देखिए अगर आप Lymph Node के स्ट्रक्चर की बात करें तो इसका स्ट्रक्चर क्या होता है देखिए स्मॉल बीन शेप्ड होते हैं ये। अ, इसका देखिए साइज बताया गया है 2.5 सेंटीमीटर, अ, अराउंड 1 इंचेस इनकी लेंथ होती है। अ, देखिए, अ, 3 सुपरफिशियल रीजन्स होते हैं जहाँ पर ये जो Lymph Node है ये एक तरह के क्लस्टर की तरह, एक तरह का गुच्छा कह सकते हैं आप, उसकी फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। कौन कौन से रीजन होते हैं देखिए बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है ये क्वेश्चन, तो इसको आप ध्यान से याद रखें। अ, inguinal nodes in the groin, तो देखिए यहाँ पर इनग्विनल रीजन होता है ग्रोइन में जहाँ पर ये क्लस्टर की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। Auxiliary node in the armpit, तो देखिए यहाँ पर आर्म पिट में ये ऑक्सिलरी नोड में ये क्लस्टर की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। And, uh, cervical nodes in the neck, यहाँ पर देखिए सर्वाइकल नोड, uh, नोड, uh, uh, सर्वाइकल नोड जो है नेक की, वहाँ पर ये क्लस्टर की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं।
देखिए फंक्शन की अगर हम बात करें Lymph Node की, तो सबसे पहले इसका फंक्शन होता है फिल्टर करना Lymph को, जब तक before they enter to the blood, तो ब्लड में एंटर करने से पहले वो Lymph को अच्छे से फिल्टर करता है Lymph Node. फिर क्या कहता है, प्रिवेंट करता है फॉरेन पार्टिकल को ब्लड स्ट्रीम में एंटर करने से भी प्रिवेंट करवाता है Lymph, Lymph Node. एंड ये प्रोड्यूस करता है देखिए Lymph Node लिम्फोसाइट्स। लिम्फोसाइट्स क्या होती है, एक तरह की white blood cells होती हैं, तो उसका भी प्रोडक्शन का काम होता है, वो भी प्रोड्यूस करता है Lymph Node. ना देखिए लिम्फो, Lymph Organs की अगर हम बात करें तो सबसे पहले स्प्लिन देखते हैं हम। स्प्लिन क्या होता है, देखिए यहाँ पर आप अगर आप यहाँ देखें तो देखिए यहाँ पर ये स्प्लिन प्रेजेंट होता है, ये स्टमक होता है, देखिए आपका ये गॉल ब्लैडर होता है यहाँ पर प्रेजेंट, ये बाइल डक्ट्स होती हैं, right lobe of liver and left lobe of liver. तो ये सबसे पहले स्प्लिन क्या होता है, लार्जेस्ट लिम्फेटिक ऑर्गन होता है। बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है कौन सा लार्जेस्ट लिम्फेटिक ऑर्गन है, तो स्प्लिन होता है देखिए ये। फिर क्या होता है देखिए located in the upper left abdominal quadrant, तो देखिए अपर लेफ्ट यहाँ पर ये प्रेजेंट होता है एब्डोमिनल क्वाड्रेंट में, between the fundus of stomach and diaphragm. यहाँ पर इस ये लोकेशन आपको बताई गई है इसकी अलग अलग तरह से। फिर क्या होता है कि इसका साइज बताया गया है फाइव टू सिक्स इंचेस लॉन्ग होता है, टू टू थ्री इंचेस ये इसकी विड्थ होती है। ये resemble a large lymph node, तो एक तरह से ये लार्ज Lymph Node की तरह ये, ये दिखने में ये लगता है। फिर इसका फंक्शन क्या होता है, ये फिल्टर करता है ब्लड को, इसका मेन फंक्शन होता है ये। फिर इसमें देखिए बताया गया है कि ये फिस्ट शेप होता है, पर्पल इन कलर होता है। इसमें बताया गया आपको देखिए इस पॉइंट में कि यूजुअली Lymph जो, ये स्प्लिन जो है ये प्रोटेक्टेड होता है by the rib cage, rib cage के ये अंदर प्रेजेंट होता है, तो इस इतनी ईजिली इसको कोई फील नहीं कर पाता है जब तक कि ये एबनॉर्मली एनलार्ज ना हो। तो काफ़ी सारी केस में क्या होता है कि स्प्लिन इन्फेक्शन हो जाता है पर्सन, किसी पर्सन को, तो उस केस में डॉक्टर जो है इसको फील कर पाते हैं, बट अनलेस एंड अनटिल किसी तरह का इन्फेक्शन नहीं है तो इसको फील करना इतना आसान नहीं होता है क्योंकि ये प्रोटेक्टेड होता है रिब केज के अंदर। देखिए स्प्लिन का फंक्शन क्या होता है, तो सबसे पहले इसका सबसे बेसिक फंक्शन होता है फैगोसाइटोसिस। फैगोसाइटोसिस एक तरह का होता है कि किल करना, एक तरह से कह सकते हैं phagocytosis. Phagocytosis of bacteria, damage red blood cell and platelets. तो जो भी आपकी बॉडी में बैक्टीरिया एंटर करते हैं, फॉरेन पार्टिकल्स, या जो भी रेड ब्लड सेल्स डैमेज हो गई हैं या प्लेटलेट्स डैमेज हो गई हैं, तो उनका फैगोसाइटोसिस करना, उनको आपकी बॉडी से बाहर निकालना, वो फंक्शन होता है स्प्लिन का। फिर store and release of blood in the times of means क्या होता है इसमें देखिए कि कभी-कभी क्या होता है हेमरेज की कंडीशन हो जाती है जिसमें एक्सेसिव ब्लड लॉस हो जाता है पर्सन का, तो उस कंडीशन में क्या करता है ये अपने अपने अंदर स्टोर करके रखता है ब्लड और उस टाइम पे ये रिलीज़ करता है ब्लड, जिसकी वजह से पर्सन जो है उसकी वो उसकी कंडीशन जो है वो थोड़ी सी नॉर्मल करी जा सके, तो स्टोर एंड रिलीज़ करता है ब्लड और जब भी टाइम होता है तो उस टाइम पे ये ब्लड की डिमांड को पूरी करता है। फिर इम्यूनिटी में फंक्शन करता है, ये इम्यून रखता है आपकी बॉडी को। ये देखिए इसका बेसिक ये वाला पॉइंट में ये है कि ये, ये स्प्लिन, स्प्लिन जो है जैसे हमने Lymph nodes में देखा था कि Lymph Node जो है वो फिल्टर करते हैं Lymph को, बट स्प्लीन जो है वो वो फिल्टर नहीं करता है Lymph को। क्यों नहीं करता? क्योंकि इस स्प्लीन में किसी भी तरह का लिम्फेटिक वेसल या lymph sinus means lymphatic vessel किसी तरह के नहीं प्रेजेंट होते हैं स्प्लीन में। तो ये क्या है, ये Lymph को फिल्टर तो नहीं करता, बट बाकी जो जितने भी फंक्शंस होते हैं Lymph Node के ऑलमोस्ट वो फंक्शन जो है ये परफॉर्म करता है स्प्लीन। फिर देखते हैं हम थाइमस ग्लैंड। तो थाइमस ग्लैंड क्या होता है, देखिए ये बिहाइंड द स्टर्नम प्रेजेंट होता है। यहाँ पर देखिए ये स्टर्नम होती है और या इसके बिहाइंड ये प्रेजेंट होता है और ये ये सिर्फ तब तक एक्टिव होता है अनटिल प्यूबर्टी। तो सिर्फ प्यूबर्टी से पहले तक ही थाइमस ग्लैंड जो है ये एक्टिव होता है। उसके बाद क्या होता है, देखिए आफ्टर प्यूबर्टी थाइमस जो है वो स्लोली श्रिंक होने लगता है एंड वो रिप्लेस कर दिया जाता है फैट के द्वारा। इसका सबसे जो मेन होता है Lymph ग्लैंड का वो, वो फंक्शन वो क्या होता है कि ये थाइमोसिन प्रेजेंट प्रोड्यूस करता है। थाइमोसिन एक तरह का हार्मोन है जो कि स्टिमुलेट करता है डेवलपमेंट ऑफ टी सेल्स। तो टी सेल जो एक तरह की डिसीज फाइटिंग सेल्स होती हैं, तो इसके प्रोडक्शन को, इसके डेवलपमेंट को ये स्टिमुलेट करता है। थाइमोसिन हार्मोन जो कि प्रोड्यूस किया जाता है थाइमस ग्लैंड के द्वारा, एक्टिव रहता है सिर्फ प्यूबर्टी से पहले। सो देखिए थाइमस ग्लैंड का फंक्शन अगर हम देखें, देखिए यहाँ पर अगर फिगर में आप देखें तो यहाँ देखिए थायराइड ग्लैंड प्रेजेंट होता है, ये ट्रैकिया होता है और इसके नीचे यहाँ पर देखिए थाई यहाँ थाइमस प्रेजेंट होता है, right lobe and left lobe, इसके इस तरह से देखिए इसका स्ट्रक्चर होता है। फंक्शन में जैसे अभी हमने बताया आपको कि बिफोर बर्थ और थ्रू आउट द चाइल्डहुड, जब जब तक चाइल्डहुड चलता है तब तक ये थाइमस ग्लैंड जो है एक तरह का इंस्ट्रूमेंट इंस्ट्रूमेंटल रोल प्ले करता है production and maturation of T lymphocyte, जिसको हम टी सेल्स कहते हैं, तो उसको प्रोड्यूस और उसको उसको मैच्योर करने में इसका फंक्शन होता है। और ये टी लिम्फोसाइट जो है ये प्रोटेक्ट करता है आपकी बॉडी को अलग अलग तरह के थ्रेट्स, इन वायरसेस एंड इन्फेक्शन से। और ये क्या करता है, देखिए थाइमस जो है ये ऑल्सो प्रोड्यूस करता है, अभी हमने देखा थाइमोसिन जो कि नेसेसरी होता है for for the production of T cells. तो ये बेसिक फंक्शन होता है, बट सिर्फ प्यूबर्टी तक ही होता है। प्यूबर्टी के बाद इसका फंक्शन जो है वो डिमिनिश हो जाता है, ये श्रिंक हो जाता है। ना देखिए डिफ्यूज लिम्फोइडल टिश्यू में एग्जांपल है टॉन्सिल्स का। टॉन्सिल देखिए अगर आप नॉर्मली देखें तो अगर माउथ में आप देखें तो नॉर्मल टॉन्सिल्स में क्या होता है, देखिए यहाँ होता है, देखिए सॉफ्ट प्लेट यहाँ प्रेजेंट होती है हमारी हमारे माउथ में। देन देखिए ये यूव्यूला होता है, यहाँ पर ये जो प्रेजेंट होता है यूव्यूला। फिर यहाँ पर देखिए ये टॉन्सिल्स, ये हेल्दी टॉन्सिल्स हैं जो कि प्रेजेंट होते हैं हमारी बॉडी में। और ये टॉन्सिल देखिए कभी कभार इन्फ्लेम्ड हो जाते हैं जिसकी वजह से सर्जरी करनी पड़ती है कुछ केसेज में। तो ये देखिए यहाँ टॉन्सिल्स प्रेजेंट होते हैं और यहाँ टंग प्रेजेंट होती है। टॉन्सिल्स क्या होते हैं, देखिए aggregation of large lymphatic nodules. तो ये लिम्फेटिक नोड्यूल्स होते हैं जो कि आपस में एग्रीगेट करके इस तरह का स्ट्रक्चर बनाते हैं। लोकेटेड यहाँ पर इसकी लोकेशन बताइए, देखिए beneath the beneath of the pharynx and oral cavity, तो कहाँ पर ये प्रेजेंट होते हैं ये बताया गया है आपको। फिर क्या करते हैं इस ये प्रोटेक्ट करते हैं नेजल एंड ओरल कैविटीज़ को, एक तरह का प्रोटेक्शन का काम होता है इनका।
तीन बेसिक टाइप्स के होते हैं ये अगर हम देखें तो nasopharyngeal tonsils, palatine, palatine tonsil and lingual tonsil. तो इनके बारे में देखते हैं अभी हम नेक्स्ट स्लाइड पे। सो देखिए थ्री बेसिक टाइप में हम देखें अगर फर्स्ट तो यह है नेजोफेरेंगियल टॉन्सिल। यहाँ पर देखिए यहाँ प्रेजेंट होता है नेजोफेरेंगियल टॉन्सिल। अगर आप साइड व्यू देखें तो यहाँ ये होता है और फ्रंट व्यू देखें तो देखिए यहाँ प्रेजेंट होता है ये फेरेंगियल टॉन्सिल। अब इसको कॉमनली क्या कहते हैं, किस नाम से जानते हैं, एडिनॉइड्स के नाम से जानते हैं। बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम से पूछा जाता है। लोकेशन कहाँ होता है, देखिए बिहाइंड द नोज प्रेजेंट होता है। देखिए यहाँ पर अगर आप देखें साइड व्यू में तो बिहाइंड द नोज ये प्रेजेंट होता है। Posterior opening of nasal cavity, तो देखिए नेजल कैविटी की पोस्टीरियर ओपनिंग की तरफ ये प्रेजेंट होता है। दूसरा होता है देखिए पैलेंटाइन टॉन्सिल। यहाँ पर साइड व्यू में देखिए यहाँ है पहले, पहले पैलेटाइन टॉन्सिल और ये फ्रंट व्यू में देखिए ये है पैलेटाइन टॉन्सिल। लोकेशन क्या होता है देखिए यूजुअली रेफर्ड एज टॉन्सिल, तो यूजुअली इसी को टॉन्सिल कहा जाता है, इसी पार्ट को बेसिकली टॉन्सिल के, के नाम से जाना जाता है। लोकेशन क्या होता है देखिए बिहाइंड द माउथ प्रेजेंट होता है, ये माउथ होता है तो इसके बिहाइंड ये प्रेजेंट होता है palatine tonsil. Most commonly remove, तो जब भी टॉन्सिल्स के केसेस होते हैं तो मोस्ट कॉमनली इसी पार्ट को रिमूव किया जाता है इन्फ्लेम टॉन्सिल के केसेस में। उसको इस रिमूवल को टॉन्सिलोलेक्टोमी कहा जाता है। फिर देखिए लास्ट में होता है लिंगुअल टॉन्सिल। लिंगुअल टॉन्सिल देखिए यहाँ प्रेजेंट होता है साइड व्यू में, अगर आप देखें फ्रंट व्यू में देखिए यहाँ पर प्रेजेंट होता है, बेस ऑफ द टंग पे प्रेजेंट होता है। देखिए ये first line of defence from exterior, तो जो भी आपके माउथ में जो भी चीज़ एंटर करती है तो ये फर्स्टली यही प्रोटेक्ट करता है उसकी एंट्री को। तो देखिए ये थे डिफरेंट टॉन्सिल्स। तो देखिए लेक्चर की अगर हम समरी देखें तो हमने क्या क्या पढ़ा आज। Lymphatic System में हमने देखा एक नेटवर्क होता है टिश्यू का, टिश्यूज़ का नेटवर्क होता है जो कि आपकी बॉडी में से toxin, waste and unwanted materials को रिमूव करता है, आपकी बॉडी से फिल्टर करता है। Lymph क्या होता है, एक तरह का क्लियर कलरलेस लिक्विड होता है जिसकी कॉम्पोजिशन ब्लड प्लाज्मा जैसी ही होती है और Lymph जो है वो कैरी करता है white blood cells जो कि डिसीज फाइटनिंग सेल्स होती हैं। देन Lymph Vessel एक में हमने देखा कि एक ऐसी ये वेसल्स होती हैं जिनके थ्रू Lymph जो है वो थ्रू आउट द बॉडी वो वो फ्लो होता है Lymph. देन Lymph Nodes क्या होती हैं, हमने देखा ये स्मॉल ग्लैंड्स होते हैं जो कि Lymph को फिल्टर करते हैं, इनका मेन फंक्शन होता है Lymph फिल्टर करना। फिर हमने देखा Lymph ऑर्गन जिसमें हमने स्प्लिन के बारे में देखा, लार्जेस्ट लिम्फेटिक ऑर्गन होता है। थाइमस के बारे में हमने देखा बिहाइंड द स्टर्नम प्रेजेंट होता है और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ प्यूबर्टी तक ही ये एक्टिव होता है, उसके बाद ये श्रिंक होने लगता है। टॉन्सिल्स में हमने देखा क्या होते हैं tonsils, aggregation of large lymphatic nodules होते हैं। सो आई होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। कोई भी डाउट है अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमसे पूछें।
So thanks for watching. Next video में हम कवर करेंगे human anatomy physiology chapter 8.6, जिसमें हम structure and function of heart देखेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया होगा, उस पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं। ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों, LEARNINGPHARMACY पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।